StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि पिछले दो तीन दिनों से आपने COP28 के बारे में डेफिनेटली सुना होगा, जो कि क्लाइमेट चेंज को लेकर हर साल कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होता है और ये ट्वेंटी एट्थ वाला था, इसी को इसलिए बोला जा रहा है COP28। खास बात यह थी कि भारत के प्रधानमंत्री भी वहां पर गए थे, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। लेकिन क्या आपने यहां पर इस पूरे इवेंट के दौरान एक फंड के बारे में सुना है? थर्टी बिलियन डॉलर का एक नया फंड लॉन्च किया गया है और इस फंड का नाम है ALTERRA। ये आप देख सकते हो यहां पर, आप अगेन इस मैप के अंदर जो यूएई है, यहां पर 2023 यूएई। एक्चुअली चर्चा ये हो रही थी कि यूएई जैसा देश जो कि काफी सारा ऑयल एक्सपोर्ट करता है, गैस एक्सपोर्ट करता है, स्पेशली ऑयल जो है, तो क्या इस देश को ये होस्ट भी करना चाहिए, क्योंकि हम क्लाइमेट चेंज की बात कर रहे हैं, राइट। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि यहां पर यूएई ने, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने खुद अपने आप यहां पर थर्टी बिलियन डॉलर का फंड लॉन्च किया। और आप देख सकते हो हेडलाइन क्या है, UAE seeks to silence critics with thirty billion dollar climate fund pledge with BlackRock Brookfield. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि ये फंड है क्या, क्या करेगा, और साथ ही साथ यहां पर ग्रीन क्रेडिट की बात भारत की तरफ से की गई है, पीएम मोदी ने उसकी चर्चा की है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की तैयारी करना चाहते हैं और अगर आपको पूरा तैयारी करना है, पूरा बैच, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ, तो आप हमारा फाउंडेशन बैच ले सकते हैं जो कि एट्थ दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। या फिर अगर आप स्पेसिफिकली UPSC प्रीलिम्स 2024 पर फोकस करना चाहते हैं, उसको क्रैक करना चाहते हैं, तो हम आपका वो क्रैक कराएंगे through SIP plus, success in prelims plus का प्रोग्राम, जिसमें आपको अगेन प्रीलिम्स रिलेटेड सारी चीजें कराई जाएंगी। Again use this code ANKITLIVE हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है और आप इसको अवेल कर सकते हैं। और साथ ही साथ आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो का भी बैच है, वो भी आप ले सकते हो। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या, हम चर्चा क्यों कर रहे हैं। चर्चा इसलिए कर रहे हैं कि यहां पर एक मेजर पुश देने के लिए, फाइनेंस प्रोवाइड करने के लिए यहां पर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के द्वारा, जो कि होस्ट कंट्री था you COP 28 का, COP28 का, यूएई की तरफ से थर्टी बिलियन डॉलर का एक नया और ये ग्राउंड ब्रेकिंग बताया जा रहा है, क्योंकि किसी भी देश ने इतना बड़ा फंड क्लाइमेट से रिलेटेड इन्वेस्ट नहीं किया है। लेकिन यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने कहा है कि हम थर्टी बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट फंड बना रहे हैं और हमारी कोशिश यहां पर यही होगी कि हम एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ बढ़ सके। अब एनर्जी ट्रांजिशन का मतलब यह है कि अभी जो फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल किया जाता है, क्रूड ऑयल हो गया, गैस हो गया, ये सारी चीजें इस्तेमाल करके हम क्लाइमेट को खराब कर रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग पैदा कर रहे हैं। लेकिन हमें यहां पर ट्रांजिशन करना है न्यू रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ। जो रिन्यूएबल एनर्जी होती है, सोलर, सोलर, अ, अ, आपका, अ, एनर्जी हो गया, या फिर हम विंड एनर्जी की बात कर रहे हैं, तो उसमें हमें इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता होगी। तो ये जो ट्रांजिशन करना है ना, उसके लिए फाइनेंस प्रोवाइड किया जाएगा और इसीलिए 30 बिलियन डॉलर का ये फंड लॉन्च किया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो COP28 के प्रेसिडेंट थे उनकी तरफ से बोला गया है कि ये इन्वेस्टमेंट व्हीकल एक प्रकार से डिफाइनिंग मूवमेंट है पूरे इतिहास में, ग्लोबल क्लाइमेट फाइनेंस के इतिहास में। अब क्वेश्चन यहाँ पर सबसे पहला यह है कि ये कॉन्सेप्ट क्या है, ALTERRA का कॉन्सेप्ट क्या है, क्यों, क्या मेन चीजें होने वाली हैं। देखो ALTERRA बताया जा रहा है कि यहां पर जो एक ब्रिज है उसका काम करने वाला, मैंने आपको बताया ना फॉसिल फ्यूल से हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ें, तो यहां पर जो कैप, जो गैप होगा ना, फाइनेंशियल गैप होगा, क्योंकि कोशिशें तो बहुत की जा रही हैं, हर साल यहां पर मीटिंग्स होती हैं, चर्चा की जाती है कि क्लाइमेट को बचाना है, तो यहां पर बेसिकली जब हम बात करते हैं कि फाइनेंस चाहिए, उसके लिए पैसा चाहिए, तो वो जो फाइनेंस गैप है वो एक प्रकार से प-, ब-, अ, देने की कोशिश की जा रही है इस ALTERRA फंड के माध्यम से। और यहां पर देखिए क्या है ना कि जो कई सारे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं जो फंड प्रोवाइड करते हैं, तो यहां पर उनके साथ कोलैबोरेट किया जा रहा है, जैसे कि ब्लैक रॉक दुनिया का वन ऑफ द मोस्ट, अ, आप कह सकते हैं बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, इसके अलावा ब्रुकफील्ड हो गया, टीपीजी हो गया, ये लॉन्चिंग पार्टनर्स हैं इस फंड के, ये 30 बिलियन डॉलर फंड के लॉन्चिंग पार्टनर्स हैं और इन्होंने ऑलरेडी साढ़े छह बिलियन डॉलर कमिट कर दिया है। एक्चुअली क्या है कि टोटल यहां पर जो फंड जुटाने की बात कही जा रही है वो लगभग ढाई सौ बिलियन डॉलर के आसपास है। मतलब कि जो फाइनेंसिंग की जाएगी ओवरऑल अलग-अलग इंस्टीट्यूशन से कलेक्ट करके, वो करीब ढाई सौ बिलियन डॉलर बनाने की कोशिश की जाएगी, जिसमें से ऑलरेडी थर्ड ऑलरेडी साढ़े छह बिलियन डॉलर इन, इन इंस्टीट्यूशंस के द्वारा, अ, कमिट किया गया है कि हम यहाँ पर ये प्रोवाइड करने के लिए रेडी हैं अगले कुछ सालों के अंदर, और ये हम क्लाइमेट मतलब जो ट्रांजिशन होता है, जो फाइनेंशियल गैप होता है क्लाइमेट चेंज को लेकर, वो हम प्रोवाइड करेंगे। और ALTERRA बेसिकली क्या करेगा, ये जो व्हीकल बनाया गया है, ALTERRA फंड बनाया गया है, ये जैसा मैंने आपको बताया ग्लोबली जितने भी पार्टनर्स हैं उनसे कैपिटल मोबिलाइज करने की कोशिश करेगा। जहां तक ALTERRA का मेन फोकस होने वाला है, मैं आपको बता दूं, यहां पर जो इनका मेन गोल है, अगर मान लो एग्जाम में या फिर कहीं पर भी सेंटेंस आता है the main, main goal of ALTERRA, तो ध्यान रखिएगा it will be to focus on climate investment in emerging markets and developing economies. मतलब जैसे भारत हो गया, जैसे अफ्रीकन कंट्रीज हो गए, ये जो इमर्जिंग मार्केट है और डेवलपिंग इकोनॉमीज हैं, वहां पर ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट लेकर आना क्लाइमेट से रिलेटेड, क्योंकि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं जैसे यूरोपियन कंट्रीज हो गया, यूएस हो गया, उनके पास तो ऑलरेडी बहुत सारा पैसा है, वो अपना इन्वेस्ट कर सकते हैं यहां पर रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ। लेकिन क्या होगा डेवलपिंग कंट्रीज में, वो तो पहले गरीबी को हटाने में लगे हुए हैं, तब जाकर तो वो क्लाइमेट की बात करेंगे। तो जरूरी हो जाता है कि यहां पर जो पैसा है वो डेवलपिंग कंट्रीज के पास आए और वही कहीं ना कहीं जो पैसा है वो जुटाने की बात कही जा रही है। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि अभी आपने सुना होगा कि पिछले कुछ वर्षों से यह भी कहा जा रहा था कि यहां पर जितने भी देश हैं पूरे दुनिया में, स्पेशली डेवलप्ड कंट्रीज को, हर साल 100 बिलियन डॉलर उनको जुटाना था। एक्चुअली अगर आप देखोगे जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, पेरिस समिट हुआ था 2015 में, उसके बाद से डिसाइड किया गया था कि हर साल 100 बिलियन डॉलर जुटाना है, लेकिन ये पूरा हो ही नहीं पाया है। मतलब 100 बिलियन डॉलर तो दूर की बात है, मतलब 10 बिलियन डॉलर तक भी नहीं जुट पाया है। और इसीलिए क्या हुआ है, बताया जा रहा है कि दो तक जो टोटल डेफिसिट रहने वाला है, मतलब हमें जितना जुटाना चाहिए था और नहीं जुटा पाए, वो अमाउंट हो जाएगा लगभग 2.4 ट्रिलियन डॉलर। जस्ट इमेजिन कि इतना 2.4 ट्रिलियन डॉलर इन्वेस्ट होना चाहिए था क्लाइमेट से निपटने के लिए, लेकिन हम वो चीज नहीं कर पाए हैं। और इसी की वजह से क्या हो रहा है कि इन सारे चीजों के बीच यहां पर ALTERRA का जो फंड लॉन्च हुआ है वो कहीं ना कहीं एक होप देता है। इनफैक्ट एक सेपरेट रिपोर्ट आया था जिसमें डेलॉइट ने बताया था कि अगर हमें नेट जीरो अचीव करना है पूरे दुनिया के लिए, ग्लोबल साउथ में स्पेशली, तो 2050 तक 200 ट्रिलियन डॉलर की आवश्यकता होगी। Can you imagine 200 trillion dollar, मतलब बहुत बड़ी बात हो जाती है अपने आप में। लेकिन क्या ये डेवलप्ड कंट्रीज देने के लिए रेडी हैं? देखो डेवलपिंग कंट्रीज को भी कंट्रीब्यूट करना है, लेकिन सबसे बड़ी जिम्मेदारी है डेवलप्ड कंट्रीज की। क्यों? क्योंकि इतने वर्षों से उन्होंने ही यहाँ पर जो, जो ग्लोबल वार्मिंग में कंट्रीब्यूशन किया है वो सबसे ज़्यादा किया है, और इसीलिए डेवलप, डेवलप्ड कंट्रीज की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। इनफैक्ट बताया जा रहा है कि ये जो 200 ट्रिलियन डॉलर का गैप होगा उसमें से 70% इन्वेस्टमेंट मिडिल इनकम इकोनॉमीज में जानी चाहिए। जो लो इनकम और मिडिल इनकम इकोनॉमीज हैं, जैसे मिडिल इनकम में भारत आ गया, तो भारत जैसे देशों में आना चाहिए, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफ्रीका के देशों में आना चाहिए। अब फाइनली क्वेश्चन यह है कि जो मैंने आपको बताया ना यहां पर कि ये 30 बिलियन डॉलर का ALTERRA फंड होगा, तो इसको स्ट्रक्चर कैसे किया जाएगा, मतलब 30 बिलियन डॉलर का मतलब क्या है वो मैं आपको बताता हूं। बेसिकली यहां पर दो पार्ट में इसको स्ट्रक्चर किया गया है, ठीक है। अब दो पार्ट क्या है, सबसे पहला पार्ट है ALTERRA एक्सेलरेशन, ठीक है, इसके अंदर 25 बिलियन डॉलर फंड होगा। और ये जो ALTERRA एक्सेलरेशन है, it will provide institutional capital to climate investment at scale. मतलब कि यहां पर जो अलग-अलग, जैसे मान लो सोलर पैनल वगैरह कहीं कुछ लगाना है, तो उन सारे चीजों को लेकर जो इन्वेस्टमेंट चाहिए, वो जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है ना, उसको एक तरह से पुश करने की कोशिश की जाएगी ये ALTERRA एक्सेलरेशन में। और जो दूसरा है ALTERRA ट्रांसफॉर्मेशन फंड, वो आपका 5 बिलियन डॉलर का होगा, और इसीलिए दोनों मिलकर 30 बिलियन डॉलर हो जाते हैं। तो ALTERRA ट्रांसफॉर्मेशन फंड जो है वो बेसिकली जो रिस्क मिटिगेशन कैपिटल होता है ना, मतलब कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स लेकर आना जहां पर रिस्की प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो वहां पर उस, उन प्रोजेक्ट्स में रिस्क लेने का काम ये ALTERRA ट्रांसफॉर्मेशन फंड के द्वारा किया जाएगा, ताकि और ज्यादा यहां पर इन्वेस्टमेंट उसके अंदर आ सके। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि ये 30 बिलियन डॉलर का ये जो फंड लाया जा रहा है ALTERRA फंड, इसका सबसे इमीडिएट प्रायोरिटीज क्या होने वाला है, सबसे पहला निवेश कहां होने वाला है? और यहीं पर आता है भारत का रोल। भारत को इससे बड़ा फायदा हो सकता है, क्योंकि यहां पर बताया जा रहा है कि सबसे पहला जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है ALTERRA फंड का, वो, वो बताया जा रहा है कि इंडिया में 6 gigawatt of new clean energy capacity ये इंस्टॉल करने की कोशिश की जाएगी। मतलब 6 गीगावाट जो कि काफी ह्यूज होता है, ठीक है, वो भारत के अंदर चाहे सोलर की बात करें या फिर विंड की बात करें, इन सब में कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश की जाएगी, आ, इस फंड में से। और उसके बाद बताया जा रहा है कि अफ्रीका के अंदर भी यहां पर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज तलाशा जाएगा, ताकि pipeline of more than 5 gigawatt of onshore wind और सोलर फोटोवोल्टिक एनर्जी प्रोजेक्ट ये इंस्टॉल किया जाए। और लैटिन अमेरिका में, मतलब जो जो साउथ अमेरिका वाला पार्ट हो गया, वहां पर रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन से रिलेटेड एक प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा जहां पर इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं आप कह सकते हो यहां पर सबसे एक बड़ा फायदा सबसे पहले इस फंड से भारत को होने वाला है। तो ये तो हमने बात कर लिया ALTERRA फंड के बारे में, लेकिन इसके साथ साथ यहां पर पीएम मोदी जब भाषण दे रहे थे COP28 में, उन्होंने इसमें ग्रीन क्रेडिट स्कीम के बारे में चर्चा किया and this is going to be again very important topic. देखो ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम एक्चुअली अगर आप देखोगे तो भारत में ऑलरेडी इसको अभी दो महीने पहले अक्टूबर के महीने में लॉन्च किया गया था। अब समझिए होता क्या है। देखो यहां पर मैं आपको कार्बन क्रेडिट के बारे में पहले बताना चाहता हूं। कार्बन क्रेडिट ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है भारत में भी और इंटरनेशनल लेवल पर, यह पहले लॉन्च हुआ था कार्बन क्रेडिट। अब कार्बन क्रेडिट का मतलब क्या होता है? कार्बन क्रेडिट का मतलब हो गया कि जैसे कि मान लो अगर कोई कंपनी है और और उसको उसकी जिम्मेदारी है, मतलब उसके ऊपर कमिटमेंट है कि उस कंपनी को रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करना चाहिए था इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल करने में, लेकिन उस कंपनी ने क्या किया कि यहां पर जो कोयले वाला एनर्जी है, कोयले वाला एनर्जी है वो यूज कर लिया, मतलब उसने ग्लोबल वार्मिंग की, कार्बन डाइऑक्साइड एनवायरनमेंट में उसने रिलीज किया। तो इसकी वजह से क्या होता है होता है कि उस कंपनी के ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी। इसलिए क्या करना होगा, उस कंपनी को यहां पर जो कार्बन सर्टिफिकेट होता है वो किसी और से खरीदना होगा, मतलब किसी ऐसी कंपनी से जो रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल कर रही है। तो वो जो ट्रेडिंग होती है ना सर्टिफिकेट की, मतलब जिसने रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल किया उसके पास बेनिफिट होगा, उसको पैसे मिलने चाहिए। तो वो सर्टिफिकेट क्या कर सकता है, उस कंपनी को बेच सकता है जो कोयले का इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। तो वो कार्बन क्रेडिट वाला जो मार्केट है वो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये हम सिर्फ कार्बन क्रेडिट की बात कर रहे हैं जो कार्बन रिलीज होता है एटमॉस्फेयर में। यहां पर भारत ने यह सजेस्ट किया है कि हमें इससे आगे बढ़कर ग्रीन क्रेडिट की तरफ जाना चाहिए। ग्रीन क्रेडिट का मतलब यह हुआ कि ये एक बहुत बड़ा, इसके अंदर सब कुछ आ जाएगा। ग्रीन क्रेडिट का मतलब हो गया जैसे कि मान लो सॉइल इंप्रूवमेंट वाली चीज हो गई, मान लो कोई सॉइल को प्रिजर्व कर रहा है या फिर इसके अलावा कोई वाटर का कंजर्वेशन कर रहा है, वाटर को बचाने की कोशिश कर रहा है, तो वो भी तो एक तरह से एनवायरमेंट को प्रोडक्ट प्रोटेक्ट कर रहा है, राइट। तो इसके अंदर क्या होता है, जो एनवायरमेंट पॉजिटिव एक्शंस होते हैं ना, वो सारी चीजें आपका ग्रीन क्रेडिट स्कीम के अंदर आ जाती हैं। जैसे कि ये कोई भी कर सकता है, आप भी कर सकते हो। जैसे आप अपने आसपास इलाके में कोई गांव में लोग रह रहे हैं, वहां पर अगर आप सॉइल कंजर्वेशन वगैरह करते हो या फिर वाटर कंजर्वेशन करते हो, तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, आपके आपके पास क्रेडिट मिल जाएगा, ग्रीन क्रेडिट मिल जाएगा। और वो वो ग्रीन क्रेडिट आप क्या करेंगे, किसी कंपनी को आप बेच सकते हैं। जैसे कार्बन क्रेडिट मैंने आपको बताया ना, वैसे ही आप बेच पाओगे। तो इसके अंदर कोई भी शामिल हो सकता है। तो कार्बन क्रेडिट एक छोटा सा एरिया है, ग्रीन क्रेडिट सब कुछ शामिल कर देता है। तो ये भारत ने ऑलरेडी ऑल्दो लॉन्च किया है अक्टूबर के महीने में, लेकिन एक बड़े स्तर पर लॉन्च नहीं हुआ है, क्योंकि इसके अंदर जो अभी स्टैंडर्ड्स कैसे होगा, मेजर कैसे किया जाएगा कि कौन कितना सॉइल इंप्रूव कर रहा है, कौन कितना वाटर कंज्यूम कर रहा है, उसको कितना क्रेडिट मिलना चाहिए, ये सारी चीजें अभी तय नहीं हो पाई हैं। स्टार्टिंग पॉइंट में आप कह सकते हो, जैसे कि मान लो अगर आपने वाटर कंजर्वेशन किया और कंपनीज के ऊपर आपको पता है सीएसआर का ऑब्लिगेशन होता है, सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी का, जो उनको कुछ अमाउंट जो है अपना प्रॉफिट का वो खर्च करना होता है। तो इसकी वजह से क्या है कि वो हो सकता है कि वो कंपनीज इसके अंदर खर्च करें इस तरह के क्रेडिट लेने में, क्योंकि सरकार उनके ऊपर इंपोज करेगी। तो वो देखना होगा आगे चलकर कि कितना वो हो पाता है कि नहीं हो पाता है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि कार्बन क्रेडिट मेनली इंडस्ट्री और कॉर्पोरेशंस के ऊपर फोकस करता है, लेकिन ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम जो है वो इंडिविजुअल्स और कम्युनिटीज को भी बेनिफिट कर सकता है। और पीएम मोदी ने COP28 में यही बोला कि हम चाहते हैं कि इसको हर एक देश में लाया जाए ग्रीन क्रेडिट वाला सिस्टम, ताकि हम क्लाइमेट को बचाने में और ज्यादा सक्षम हो सकें और हर एक पर्सन पार्टिसिपेट कर सके। ठीक है, तो I hope दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको दोनों चीजें समझ में आ गई होंगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो which of the following is not a major green house gas? इन चारों में से इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।